वाइस यह देखो भाजी खा रहा है यह यह देखो भाई देख रहे हो कैसे मस्ट मजश बंदर जैसे खा रहा है देख रहे हो ना हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू माई चैनल उमीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपने घर में मस्ट मौज ले रहे होंगे तो गाइस अभी मैं खा रहा हूं मस्ट लाई और मतलब लाई तो रास्ते में खाते खाते जाऊंगा अभी हम फिलाल जा रहे हैं भाजी खाने चन नमक ले लिया हूं पता है कौन सा भाई डरा वाला बड़ा बड़ा जो रहता है न वो ले लिया हूं और अभी मस्ट मिर्ची तोड़ूंगा फिर हम दोनों भाई जाएंगे खेत में मस्ट चने की भाजी खाएंगे आप लोगों को भी दिखाएंगे कि गाउं में रहने के यह देखो यह तोड रहा है मिर्ची अपना भाई अब अच्छी तोड़ना अब इतनी मिर्ची खायेगा कल सुगे प्रोब्लम हो जाएगी फिर दिखा मिर्ची दिखा पस एक ही दिखा अब गिर गई यह दोगो गाइस यह है मिर्ची देख रहो यह तो अभी हम ले पकाड तो अभी हम जा रहे हैं मस्ट भाजी खाने हम दोनो और जगह बताऊं बाबा का बगईचा ठीक है न तब चलते हैं और डायरेक्ट आप लोगों से वहीं मिलते हैं तो गाइस राश्ते में हमें देखने के लिए मिला है यह देखो यह है गेहूं और यह पूरा पानी देख रहे हो पानी भरा हुआ है तो यह पानी पता है कहां को दिखा दूँ इसलिए दिखा दिया तो गाइस यह है नहर यह देखो और यहां से नहर क्रॉस करने के लिए बना हुआ है यह देखो मस्त पानी एकदम फूल भरा हुआ है उदर यहां पर भी एक पूल है वहां पे अंकल लोग बैठे हैं मस्त आराम सी देख रहे हो और भ इही तो है मुझप्कष्टी गॉंक जाय कर ऐ असली मज़ा.. यह देखो भाई रास्ता बुला दिया.. गलत रास्ते में आगए भाई गलत रास्ते में.. रास्ता ही नहीं देख रहा है आगे सेब कहां जाएं.. मैं लोगों को वहां पर जाना है.. वहां आ पास.. तो आगे आगे अपना भाई चल रहा है और पीछे-पीछे में है यह भाई इधर बहुत सारे जाएगी तो अब डायरेक्ट चल के आप लोगों से खेत में ही मिलते हैं तो गाल्स अभी हम फाइनली खेत पर पहुंच चुके हैं यह देखो मीर्ची और यह देखो नमक अभी म हांस खेत में बैठके खाएंगी ए देखो अर poverty का खेत यह यह देख रहे हो कि इस दीख नूइरा होगा बहुत कम-कम दीख रहा होगा और यह देखो यह भाई खूट-खूट के खाने लगा अम मैं भी बटा फट खाता हूँ ठीक है न हम भाई चना की भाजी खा कर चल रहे हैं घर इस खेत में ज्यादा भाजी थी नहीं तो माजा भी नहीं आया तो नमाक मेची लेके अभी चल रहे हैं दूसरे खेत में और भाई को हो गई खास रहा है देख रहे हो तो अभी हम चल रहे हैं घर की तरफ इधर आये थे अपना खेट देखने कि कैसी है अपनी फसर तो देख लिया और बगल वाले खेट में थोड़ा सा चैने की भाजी दी तो मस्ट खा लिया अब चलते हैं घर के पास अपने खेट में मस्ट आराम से खाएंगे ठ बाई बोल रहा है जैसा हमको भाजी खाने के लिए चाहिए थी वैसा खेट मस्ट मिल गया है आप लोगों कुछ की आवाज नहीं सुनादी होगी इसलिए मैं बता दिया हूं तो अभी फटा फट खाते हैं क्योंकि भाई अगर वीडियो ही बनाता रह जाएंगा तो खाओं आप लोगों को ये ब्लोग पसंद आया होगा हमने मस्त मस्ती करकर भाजी खाई तो अगर आप लोगों को ये ब्लोग पसंद आया है तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना जल्दी मिलते हैं आप से नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के लिए